नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल VISHNU A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज फिर से लेकर आया हूँ बहुत ही अच्छी स्टोरी, शॉर्ट स्टोरी, लेकिन बहुत ही डिटेल में हम पढ़ने वाले हैं। ट्रांसलेशन आपको बहुत ज़रूरी है एग्जाम के लिए, या फिर ऐसे ही आप यदि कोई भी चीज़ ट्रांसलेट करना चाहते हो किसी सेंटेंस का या फिर किसी पैराग्राफ का, किसी बुक को पढ़ना चाहते हो या फिर आप बोलना चाहते हो, तो ट्रांसलेशन ही सबसे मस्ट रहता है, आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहती है। इसलिए आज की वीडियो में आपको मिलेगा ट्रांसलेशन बहुत अच्छे तरीके से करेंगे और स्टोरी का मोरल भी बहुत अच्छा है। जैसे कि इसका टाइटल ही है The World is Round. The World, world यानी होती है दुनिया, इज यानी है राउंड यानी गोल, दुनिया गोल है, और वर्ड यानी होता है शब्द, है ना। तो जहाँ पे एल नहीं लगता ना, केवल word, W O R D word. तो बहुत से लोग कंफ्यूजन होता है वर्ड और वर्ल्ड में, ठीक है। तो ल लगा हुआ वर्ल्ड यानी कि दुनिया और वर्ड यानी होता है, अ, शब्द। क्लियर हो गया? तो दुनिया गोल है। चलिए, ऐसे टाइटल क्यों दिया गया अभी आपको पता चलेगा। वन डे अ प्रीस्ट, है ना, ऐसा वाला लगा, प्रीस्ट ऐसे पढ़ेंगे। एक दिन एक पुजारी का, अपॉस्ट्रोफी का की के, एक दिन एक पुजारी का, one slipper fell into the river. One slipper यानी एक चप्पल, फेल, फेल यानी गिरा, है ना, चप्पल गिरा, इनटू, इनटू यानी में। अब इनटू और इन में दोनों में कंफ्यूज होते हैं बहुत से लोग, सर इन यानी भी में होता है, इनटू यानी भी में होता है। तो इन यानी क्या होता है, यदि पहले से वो चप्पल पानी के अंदर है तो इन द रिवर बोलेंगे, ठीक है। लेकिन वो चप्पल पानी के अंदर भी जा रहा है, मोशन से गया है ना, तो फिर वहां पे इनटू का, आप किसी कमरे के अंदर जा रहे हैं तो इनटू का यूज करेंगे, आप पहले से कमरे के अंदर है तो इन द रूम बोलेंगे। तो इनटू और इन में इतना अंतर है, दोनों का मतलब में होता है। इनटू यानी मोशन में भी वो जा रहा है, इस प्रकार से यूज होता है। तो कहाँ गिरा? इनटू द रिवर, नदी में गिरा। तो भाई नदी में गिरा तो नदी में जाके गिरा, इसलिए इनटू का यूज किया गया। अब क्या हुआ, the priest threw the other slipper into the water. The priest, अब क्या हुआ, एक चप्पल गिर गया उसका नदी में, तो पुजारी ने क्या किया, थ्रू फेंका, थ्रो यानी फेंकना, उसी का सेकंड फॉर्म थ्रू फेंका। द अदर स्लीपर, अदर यानी अन्य, जो दूसरा चप्पल था उसे अदर स्लीपर बोलेंगे, दूसरे चप्पल को इनटू द वाटर, पानी में, ठीक है। Because he had no use for one slipper, because क्योंकि ही हैड, हैड यानी किसी के पास कुछ चीज था, क्या था, नो यूज, उसका कोई यूज नहीं था, कोई उपयोग नहीं था, फॉर वन स्लीपर यानी एक चप्पल का। तो क्लियर हो गया, हैड किसी के पास कुछ चीज था नहीं था तो हम हैड नो और हैड के साथ नो का यूज करते, नहीं था तो उसे कोई यूज नहीं था एक चप्पल का, भाई कोई उपयोग नहीं था, एक चप्पल का क्या करेगा। तो एक चप्पल तो पहले नदी में गिर गई, दूसरे चप्पल को उसे निकाल के फेंक दिया, ये जाओ ये भी नदी में कोई यूज तो है ही नहीं। अब उसके साथ क्या हुआ, अ मैन है ना, एक आदमी, वॉज बेदिंग, जैसे बाथिंग नहीं पढ़ेंगे आप, क्या पढ़ेंगे, बेदिंग पढ़ेंगे, क्योंकि देखिए बी ए टी एच बाथ होता है, लेकिन B A T H E बेद होता है, तो दोनों का मतलब नहाना स्नान करना होता है, लेकिन इसे बाथिंग नहीं पढ़ेंगे, बेदिंग पढ़ेंगे, ठीक है। A man was bathing in the river, है ना, तो मैन यानी होता है एक आदमी, है ना, एक आदमी क्या करता नहा रहा था, पास्ट कंटिन्यूअस वॉज के साथ ING form, in the river, नदी में नहा रहा था। तो देखिए वो नदी में भी गया नहीं है, नदी के अंदर पहले से ही है, इसलिए यहाँ पे इन द रिवर, नदी, नदी में नहा रहा था, तो पहले से नदी के अंदर है ना, नदी में नहाने गया ऐसे बोलते तब फिर आता है इनटू द रिवर, तो दोनों में ये अंतर है। He saw the slipper and threw it on the bank. He saw, उसने देखा, सॉ, सी यानी होता है देखना, उसी का सेकंड फॉर्म है सॉ। सॉरी वो मेरा बेटा आ गया था अभी। तो फिर क्या है, ही सॉ, उसने देखा, द स्लीपर, चप्पल को, एंड थ्रू, और फेंका। देखिए थ्रो का सेकंड फॉर्म अभी आपको बताया, थ्रू फेंका, it on the bank, it यानी उसे, इट यानी इसे भी होता है और इट यानी उसे भी होता है। जब पास्ट में इट का यूज करते हैं तो उसे बोलते हैं, प्रेजेंट में इट का यूज इसे, इसे उसे दोनों इट का। ऑन द बैंक, ऑन यानी पर, कहां पर, द बैंक, बैंक यानी वो पैसा वाला बैंक नहीं, बैंक यानी नदी के किनारे को बैंक कहा जाता है, क्लियर है। तो उसने चप्पल को देखा और उसे किनारे पर फेंक दिया। But the slipper hit a man, लेकिन द स्लीपर यानी चप्पल, हिट, हिट यानी पड़ा, मारा, है ना, ऐसे यूज करते हैं, लेकिन हिट यानी चोट लगना, किसे, अ मैन, एक आदमी को लगी, चप्पल एक आदमी को लगी, हु वॉज कैरिंग, है ना, कैरिंग, कैरी करने का कैरिंग ऐसे होता है, who was carrying a pot of kheer on his head. Who, who यानी कौन भी होता है, जो भी होता है, हु आर यू, तुम कौन हो, लेकिन हु यानी जो भी होता है, जो वॉज के साथ एनजी फॉर्म, जो क्या कर रहा था, ये भी पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, वॉज ओवर के साथ एनजी, तो पास्ट कंटिन्यूअस रहा था, रहे थे, रही थी, ऐसे। कैरी करने यानी ले जा रहा था, उठा के ले जा रहा था, जो ले जा रहा था, अ पॉट यानी एक घड़ा, ऑफ खीर, पॉट यानी बर्तन भी होता है, घड़े को भी पॉट कहते हैं, खीर का एक घड़ा ले जा रहा था, ऑन हिज हेड, अपने सिर पर। अब क्या हुआ, वो खीर का घड़ा, घड़ा को अपने सिर पर ले जा रहा था, तो the pot broke and the kheer spilled on the ground. The pot, घड़ा फूट गया, है ना, ब्रेक यानी टूटना, ब्रोक यानी टूटा, टूट गया, एंड द खीर, और जो खीर था, स्पिल्ड, स्पिल्ड यानी छलक जाना, फैल जाना, स्पिल्ड कहते हैं, फैल गया, छलक गया, ऑन द ग्राउंड, जमीन पर। क्लियर हो गया। तो भाई उस जो आदमी नहा रहा था उसने जब चप्पल को फेंका ना, तो वहां से एक आदमी गुजर रहा था जो क्या किया था, अपने सिर पर खीर रखा, बर्तन रखा हुआ था, और वो पड़ गया, बर्तन टूट गया और पूरा खीर नीचे गिर गया।
स-, फिर क्या हुआ, suddenly a hawk swoop down, suddenly अचानक से, अ हॉक, हॉक यानी होता है बाज को हम हॉक कहते हैं, बाज पक्षी है ना, एक बाज स्वूप डाउन, स्वूप यानी होता है झपट्टा मारना, है ना, सूप्ड झपट्टा मारा, सूप यानी झपट्टा मारना, लेकिन इसी का सेकंड हम सूप्ड ईडी लगा तो झपट्टा मारा ऐसे हो जाएगा, पास्ट टेंस है क्योंकि। तभी अचानक से एक बाज ने झपट्टा मारा, सूप डाउन नीचे झपट्टा मारा, and flew off, flew off यानी उड़ गया, है ना, उड़ा ऐसे बोलेंगे, फ्लाई का सेकंड फॉर्म फ्लू होता है, फ्लू ऑफ उड़ गया, विथ द स्लीपर चप्पल के साथ। वो सोचा होगा कुछ होगा भाई खाने पीने का चीज, उसे क्या पता, वो नीचे आया तुरंत, जैसे ही वो चप्पल को गिरते हुए देखा आया और झपट्टा मार के ले गया ऊपर। As the hawk flew in the sky, as क्योंकि द हॉक बाज फ्लू इन द स्काई है ना, आसमान में उड़ा, the slipper fell from his beak, the slipper chappal, fell गिरा, फ्रॉम यानी से, कहां से, हिज बीक उसकी चोंच से, क्योंकि वो आसमान में उड़ा तो ऊपर से क्या हुआ, उसकी चोंच से चप्पल गिर गया। And into the plates of people who were eating in an open field, and और इनटू, इनटू यानी में, किसमें गिरा, द प्लेट्स, प्लेट्स यानी वो वही उसके जो प्लेट्स थे उसमें, ऑफ पीपल लोगों के प्लेट में, हु वर ईटिंग जो है ना, वर ईटिंग खा रहे थे, इन यानी में, एन ओपन फील्ड, एन यानी एक, ओपन, ओपन यानी होता है खुला, फील्ड यानी खेत या फिर मैदान, एक खुले मैदान में जो भोजन कर रहे थे, तो क्या हो गया, वहां पे वो चप्पल जाके गिर गया। देखो उस आदमी से गया उस दूध वाले के पास, दूध वाले से जैसे ही नीचे गिरा तो वहां पे आके तुरंत एक बाज उठा के ले गया। वहां से कहाँ गिरा वो चप्पल, जहां पे एक खुले मैदान में, खेत भी होता है, फील्ड मैदान को भी कहते हैं, वहां पे जो भोजन कर रहे थे उनके प्लेट्स में जाके गिर गया। इन एंगर, इन एंगर यानी गुस्से में, they threw the slipper in the field, they threw उन्होंने फेंका, द स्लीपर यानी कि, अ, चप्पल को, इन द फील्ड है ना, फील्ड यानी खेत भी होता है, मैदान भी होता है, तो मैदान में उसने क्या कर दिया, चप्पल को फेंक दिया जोर से जिनके प्लेट में गिरा था। देयर, देयर यानी वहां, a man was busy milking a cow, a man एक आदमी, वॉज यानी था, बिजी यानी व्यस्त था, मिल्किंग, मिल्किंग यानी होता है दूध निकालने को मिल्किंग बोलते हैं, अ काउ जहां एक है ना आदमी दूध निकालने में व्यस्त था, बिजी था, दूध निकाल रहा था समझ लीजिए। The slipper went and hung on one of the cow's horn, the slipper went चप्पल गई है ना, जब वो फेंका तो गई चप्पल, गो वेंट गॉन तो वेंट का यूज करेंगे, चप्पल कहाँ गई, एंड और हंग ऑन, हंग ऑन यानी लटक गया, हैंग का सेकंड में हंग होता है, लटक गया किसमें, one of the cow's horn यानी गाय के है ना, गाय के एक सींग में, ठीक है, गाय के सींगों में से एक सींग में जाके फंस गया।
She started jumping around, और वह गाय जो क्या थी, स्टार्टेड यानी शुरू किया, जंपिंग अराउंड यानी आसपास कूदना शुरू कर दिया, क्योंकि भी उसे अजीब लगा क्या चीज आके फंस गया, तो निकालने के लिए गाय कूद कूद के है ना वो निकालना शुरू कर दिया, जंप करना शुरू कर दिया। The angry milkman threw the slipper into nearby a house. Angry, sorry, the angry क्रोधित है ना, गुस्से में, मिल्कमैन ने दूध वाले ने थ्रू फेंका, द स्लीपर चप्पल को, इनटू यानी में, नियर बाई यानी पास के, अ हाउस पास के एक घर में चप्पल को फेंक दिया गुस्से में, कि यहाँ गाय के पास कहाँ से चप्पल आ गया, गुस्से में फेंक दिया। बस एंडिंग है। A man was sitting in the courtyard there, there यानी वहाँ, अ मैन एक आदमी, वॉज सिटिंग बैठा हुआ था, बैठ रहा था नहीं होगा, आपको ध्यान देना है कहीं पे नाउन के रूप में यूज करते हैं, कहीं पे वर्ब के रूप में यूज करते हैं। तो यहाँ पे सिटिंग यानी बैठा हुआ था, इस प्रकार से यूज होगा, ठीक है, बैठ रहा था ऐसे नहीं। अ मैन वॉज सिटिंग एक आदमी बैठा हुआ था, इन द कोर्टयार्ड, इन यानी में, द कोर्टयार्ड यानी क्या होता है, आँगन में बैठा हुआ था, देयर यानी वहाँ। ही सॉ द स्लीपर, उसने देखा चप्पल को। ही वॉज द प्रीस्ट, ठीक है, ही वॉज वह था, द प्रीस्ट वह पुजारी था, वही पुजारी था, ठीक है। The owner of the slipper, the owner यानी होता है ऑनर पढ़ेंगे, ऑनर यानी मालिक, ठीक है, ऑफ द स्लीपर चप्पल का मालिक, जिसने क्या किया था, उस चप्पल को है ना, एक चप्पल नदी में गिर गई, दूसरे चप्पल को जो उसने फेंका था ना, वही घूम फिर के उसके पास आ गए, उसी का मालिक था। ही थॉट उसने सोचा, उस पुजारी ने सोचा, माई स्लीपर है ना, मेरी चप्पल, हैज कम आ गई है या आ चुकी है, क्योंकि हैज या हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म हो तो हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस बोलते हैं। चुका है, चुकी है, लिया है, दिया है, गया है, गई है, ऐसे सेंटेंस का यूज होता है। अब आप बोलेंगे सर थर्ड फॉर्म बोल रहे हो, कम लिखा हुआ है, तो भाई कम का थर्ड फॉर्म भी कम होता है, कम केम कम। यहीं पे यदि गो होता तो गो वेंट गॉन का यूज होता, ठीक है। यहीं पे यदि ईट वाला वर्ब होता, खाने वाला, तो ईट एट ईटन, तो ईटन का यूज होता। तो हैज या हैव के साथ, अब हैज क्यों लगा है सर, क्योंकि माई स्लीपर ये थर्ड पर्सन हो गया, कोई अन्य है तो उसके साथ हम हैज लगाते हैं। यही होता आई होता तो आई हैव कम, तो आई हैज कम नहीं, आई हैव कम, मैं आ चुका हूं, मैं आ गया हूं, ऐसे यूज होता है, ठीक है। माई स्लीपर हैज कम, मेरी चप्पल आ चुकी है, मेरी चप्पल आ गई है, बैक यानी वापस, टू मी मेरे पास, टू मी यानी मेरे पास। The world is indeed round, the world दुनिया, इज यानी है, इंडीड यानी सचमुच में, वास्तव में, राउंड यानी गोल, दुनिया सचमुच में गोल है। तो आपको यहाँ पे पता चल गया क्यों ये उसने ऐसे कहा कि दुनिया गोल है। इसने चप्पल फेंकी, उस आदमी को लगा, उसने चप्पल फेंकी, खीर वाले को लगा, वहाँ जब चप्पल गिरा तो बाज उड़ते हुए आया, चप्पल को ले गया वहाँ से। और बाज के चोंच से जब उसने वहाँ से जो चप्पल गिरी तो जो नी-, लोग नीचे खाना खा रहे थे खुले में, उनके प्लेट में गिर गई। जब उनके प्लेट में गिर गई, थाली में गिर गई, तो वहाँ से उसने गुस्से से फेंक दिया। वहाँ पे एक दूध वाला दूध दूह रहा था, वहाँ पे दूध निकाल रहा था, तो एक गाय के सींग में वही चप्पल फंस गई। तो जब गाय कूदने लगी तो दूध वाला गुस्से में उस चप्पल को निकाल के बगल में फेंक दिया। तो बाजू में ये जो पुजारी है वही पूजा, मतलब आंगन में बैठे हुए थे, पूजा करते जो भी कर रहे थे, तो उनके सिर पे आके चप्पल उन्हें लगी। इसने देखा अरे ये तो मेरी ही चप्पल है, यानी कि मैंने जो चप्पल वहाँ फेंका था घूम फिर के मेरे पास आ गई है। इसका मतलब यही है कि दुनिया गोल है। तो इस स्टोरी का मोरल तो ये है कि दुनिया गोल है, लेकिन इससे हमें क्या सीख मिलती है कि यदि हम किसी के लिए कुछ गलत करते हैं, है ना, तो वो घूम फिर के आखिर हमारे पास वो जो गलत हमने किया है हमारे साथ भी कभी ना कभी गलत होगी ही। हम कभी किसी से मिले हैं, कुछ बुरा किए हैं, घूम फिर के कभी उससे सामना होना ही होना है। आपने किसी के लिए कुछ अच्छा काम किया है, आज नहीं तो कल वो घूम फिर के वो अच्छा काम आपको अच्छा फल जरूर देगा। तो भाई आप, दुनिया गोल है, कभी ना कभी किसी से सामना होना है, अपने अच्छे कर्म से, बुरे कर्म, कर्म से, किसी व्यक्ति से। तो आप अच्छा करने की कोशिश कीजिए कि हमारे पास यदि कुछ लौट के आता भी है ना, दुनिया क्योंकि गोल है, तो कुछ अच्छी चीज़ें ही हैं, अच्छे लोग ही हमारे पास आए, मिलने को आए, ये नहीं कि लड़ाई झगड़ा करने गोल घूम के आए, ठीक है। तो world is round, the world is round, दुनिया गोल है। और यदि आपको स्टोरी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करेंगे, समझाने का तरीका समझ आता हो, कुछ भी समझ आता हो, कुछ भी फ़ायदा मिल रहा हो आपको, तो प्लीज़ लाइक करेंगे, सपोर्ट जरूर कीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे। टेलीग्राम में इसका मैं आपको pdf प्रोवाइड कर दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।